हेलो चैंपियंस, कैसे हैं सब लोग? I hope सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे। तो यहाँ पे आपके सामने एक बहुत बड़ा अपडेट है और अपडेट है CDS की पोस्ट को लेके। आप सबको पता है कि CDS की पोस्ट है वो 2020 के अंदर क्रिएट की गई थी और CDS की पोस्ट पे है वो फोर स्टार जनरल है, उनको अपॉइंटमेंट किया गया था। और यहाँ पे हमारे पहले CDS थे वो विपिन रावत जी थे, जिनका कि सिक्स मंथ पहले है वो चौपर के अंदर है वो क्रैश हो गए थे और उनकी अनफॉर्चुनेट मतलब कि डेथ हो गई थी। और उसी के बाद से यहाँ पे अटकलें लगाई जा रही थी कि नेक्स्ट CDS है वो कौन होगा। और यहाँ पे है बहुत सारी जो नाम है वो बार बार आपकी तरफ से वो सजेशंस के अंदर आ रही थी कि सर क्या ये नेक्स्ट CDS हो सकते हैं या ये नेक्स्ट CDS होंगे। और उसी कड़ी में उसी वजह से यहाँ पे परसों मतलब कि गवर्नमेंट ने सिक्स जून को एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है वो दिया है। और उसी की वजह से अगर हम बात करें यहाँ पे कि अपडेट क्या है, तो उसमें सबसे पहले यहाँ पे आपके जो डाउट्स है या आपकी जो रिकमेंडेशंस थी उनमें सबसे ऊपर आ रहे थे नारावणे साहब और यहाँ पे भदौरिया साहब। मोस्टली जो लोगों की रिकमेंडेशंस आ रही थी नेक्स्ट CDS है उनकी रेस में ये दोनों नाम है वो सबसे पहले आ रहे थे। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट का Notification जारी हुआ है, गवर्नमेंट की Notification में तीन चीजें हैं गवर्नमेंट ने बहुत ज्यादा मतलब कि बड़े लेवल पे है CDS की पोस्ट को लेकर चेंजेस किए हैं। सबसे पहला चेंज क्या किया है गवर्नमेंट ने, ये चेंज किया है कि यहाँ पे कोई भी सर्विंग लेफ्टिनेंट जनरल या जनरल और उसके साथ ही कोई भी रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल या जनरल है वो आर्मी में वहां पे है, जो भी कैंडिडेट लेफ्टिनेंट जनरल या जनरल हो या रिटायर्ड ऑफिसर हो तो वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। सेम ही मतलब कि उनके पैरेलल रैंक में है आपके airforce और navy के अंदर भी गवर्नमेंट ने Notification जारी किया है। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि लेफ्टिनेंट जनरल होते हैं वो जनरली थ्री स्टार जनरल्स होते हैं और यहाँ पे जो आर्मी चीफ है वो फोर स्टार जनरल होते हैं। हमारे CDS की पोस्ट है वो भी फोर स्टार जनरल की पोस्ट है। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने ये अनाउंसमेंट करके ये क्लियर कर दिया है कि यहाँ पे थ्री स्टार जो सर्विंग या रिटायर्ड पर्सन है वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। और गवर्नमेंट का इसके पीछे का जो इंटेंशन क्या है, इंटेंशन ये है कि पहले जो सिर्फ फोर स्टार जनरल है वही अवेलेबल होते थे और उनके अंदर जो रिटायर्ड फोर स्टार जनरल मतलब जो आर्मी airforce और navy की जो चीफ होते थे उनके अंदर कहीं ना कहीं एज जो इश्यूज है वो आते थे, उस वजह से जो नॉमिनेशन है वो बहुत लिमिटेड होते थे। लेकिन यहाँ पे जो थ्री स्टार जनरल है उनको अलाउ करके गवर्नमेंट ने मतलब कि एक ऑप्शंस की जो अवेलेबिलिटी है वो बहुत ज्यादा कर दी है और उनके बेसिस पे है गवर्नमेंट आगे मतलब कि काम कर रही है। उसके बाद में जो नेक्स्ट मेजर चेंज हुआ है वो क्या हुआ है कि यहाँ पे कोई भी जो पर्सन कैंडिडेट एलिजिबल कौन सा होगा जो मतलब ज्वाइनिंग के टाइम पे या अपॉइंटमेंट के टाइम पे है जिसकी एज है वो 62 इयर्स है उसको क्रॉस नहीं किए हो, तो ये जो पॉइंट है वो भी एक मेजर मतलब कि पॉइंट है जहां पे मतलब जो हमारी जो प्रेडिक्शंस है मोस्ट लाइकली है वो गलत होने वाले हैं। और तीसरा जो मेजर चेंज क्या किया है गवर्नमेंट ने यहाँ पे तीसरा मेजर चेंज किया है कि यहाँ पे जो CDS की पोस्ट है उसका जो कोई भी सर्विंग ऑफिसर CDS जो सर्विंग CDS है उसका जो कार्यकाल है वो 65 इयर्स तक जब उनकी डेट डेट ऑफ़ बर्थ या मतलब कि उनकी एज 65 इयर्स हो, तब तक उनका कार्यकाल है वो बढ़ाया जा सकता है। इस कड़ी में अगर मैं जैसे विपिन रावत जी की बात करूँ तो वहाँ पे जब उनका चौपर क्रैश हुआ था, उनकी एज थी 64 इयर्स और ये जो अनाउंसमेंट है उसको लेकर हम मान सकते हैं कि मोस्ट लाइकली है उनका जो एक्सटेंशन है वो ऑलमोस्ट कंफर्म था। यहाँ पे अगर हम बात करें तो सेम जैसे अनाउंसमेंट है वो airforce और navy के लिए भी यहाँ पे किए हैं, क्योंकि यहाँ से भी हम CDS की पोस्ट है वो airforce navy या आर्मी में से कहीं से भी है, वो बेस्ट सर्विंग ऑफिसर के बेसिस पे या जो रिटायर्ड ऑफिसर है उनमें से चूज किया जा सकता है। समरी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो समरी में सबसे पहले यहाँ पे है कि आपकी जो ज्वाइनिंग के टाइम पे अपॉइंटमेंट के टाइम पे है, आपकी एज सिक्सटी टू ईयर्स है वो क्रॉस नहीं करनी चाहिए। मैं एज पे बार बार जोर क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे आपके प्रेडिक्शन है वो कैसे गलत होने वाले हैं। दूसरा यहाँ पे है थ्री स्टार या फोर स्टार जो ऑफिसर्स है वो यहाँ पे एलिजिबल है, जो भी रिटायर्ड ऑफिसर है वो भी, और जो करंट में सर्विंग ऑफिसर है वो भी थ्री स्टार में मतलब लेफ्टिनेंट जनरल आ गए और फोर स्टार के अंदर जो आर्मी चीफ आ गए, सेम पैरेलल जो सेम रैंक के है वो airforce और navy के अंदर हो गए। उसके बाद में यहाँ पे एज का लिमिट है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स का आ गया कि आप सिक्सटी फाइव ईयर्स तक जब तक आपकी एज ना हो आप वहाँ पे आपको एक्सटेंशन मिल सकता है। अब आपके प्रेडिक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ऊपर है वो नारावणे साहब का नाम आ रहा था कि यहाँ पे नारावणे साहब है वो मोस्ट लाइकली है वो नेक्स्ट CDS होंगे, लेकिन जब मैंने इनकी death sorry date of birth है वो देखी तो यहाँ पे इनकी डेट ऑफ बर्थ है वो बेटा ट्वेंटी सेकेंड या बाईस अप्रैल 1960 है वो इनकी डेट ऑफ बर्थ है, और उस क्राइटेरिया के अंदर ये ऑलरेडी है वो सिक्सटी टू ईयर्स है वो मतलब कि एज लिमिट है वो क्रॉस कर चुके हैं। तो मेरा प्रेडिक्शन ये कहता है कि इनका नॉमिनेशन है वो ऑलमोस्ट कंफर्म है कि इनका नॉमिनेशन नहीं होगा। उसके बाद में जो सेकंड रेस में आ रहे थे वो भदौरिया साहब आ रहे थे, तो भदौरिया साहब की जब मैंने डेट ऑफ बर्थ देखी तो ये है आपकी पंद्रह सितंबर नाइनटीन फिफ्टी नाइन और यहाँ से भी है वो आपके एज क्राइटेरिया इसको मीट नहीं कर रहे हैं, तो मोस्ट लाइकली है इनका भी नॉमिनेशन है वो यहाँ पे नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे नेक्स्ट CDS के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो नेक्स्ट CDS कौन होगा, तो ये एक बहुत ही मतलब मैं बात करूं बहुत इंटरेस्टिंग पहलू है देखने को मिलेगा और मोस्ट लाइकली है इसी वीक आपको है CDS की जो नेक्स्ट CDS है उनका अनाउंसमेंट है गवर्नमेंट जारी कर सकती है, क्योंकि टूर ऑफ ड्यूटी के अंदर भी काफी कुछ हलचल हो चुकी है और मोस्ट लाइकली जैसे मीडिया के अंदर खबर आ रही थी कि आज और टूर ऑफ ड्यूटी पे कुछ अनाउंसमेंट हो जाएगा, लेकिन उसके बाद में लास्ट एंड मिनट जो एन मौके पे है गवर्नमेंट है उसने वो अनाउंसमेंट है वो कैंसिल कर दिया शायद। तो वो टूर ऑफ ड्यूटी का जो कॉन्सेप्ट है वो भी बहुत जल्दी आपके सामने आएगा, लेकिन उससे पहले जो CDS है उसकी पोस्ट है मोस्ट लाइकली है वो यहाँ पे डिक्लेयर कर दी जाएगी। तो नेक्स्ट CDS कौन होगा? नेक्स्ट CDS यहाँ पे है वो थ्री स्टार या फोर स्टार जनरल हो सकता है। अब आप बोलोगे थ्री स्टार जनरल है, क्या फोर स्टार जनरल के ऊपर जाके CDS की पोस्ट पे है क्या अपॉइंट किया जा सकता है? जी हाँ बिल्कुल किया जा सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट की अगर इस करंट गवर्नमेंट का ट्रेंड देखें, विपिन रावत जी थे तो विपिन रावत जी जब उनको मतलब कि आर्मी चीफ बनाया गया था तो वो रैंक में यहाँ पे है जूनियर थे, उनसे ऊपर भी दो तीन ऑफिसर है वो और थे, लेकिन उनको रैंक से ऊपर अपग्रेड करके है वहां पे उनको आर्मी चीफ बनाया गया था। तो प्रेजेंट गवर्नमेंट का ट्रेंड देखें तो उसमें थ्री स्टार जनरल है वो भी यहाँ पे है CDS की पोस्ट के लिए एलिजिबल है। तो ये देखने वाला इंटरेस्टिंग पहलू होगा कि नेक्स्ट CDS है वो कौन होगा। उसके बाद में अगर मैं हमारे जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं उनको यहाँ पे अगर बात करूँ तो बेटा हमारी टीम है वो भीष्म बैच लेके आई है airforce, navy और एनडीए के लिए और साथ ही CDS वाले बच्चों के लिए। तो यहाँ पे जो भीष्म बैच है वो ऑलरेडी ऑपरेशनल है और यहाँ पे जो भी बच्चा यहाँ पे हमारे साथ airforce, navy, एनडीए, CDS के लिए प्रिपरेशन करना चाहता है वो यहाँ पे डेफिनेटली है वो ज्वाइन कर सकता है। और यहाँ पे आपको मतलब बेस्ट एप्लीकेशन पे है, बेस्ट एजुकेशन है वो प्रोवाइड की जाती है। उसके बारे में अगर मैं बात करूं कि आपकी जो क्वेरीज है उनके लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर है उन पे कॉल कर सकते हो। आपकी जो भी डाउट्स है कोर्स रिलेटेड उनसे रिलेटेड आप इन नंबर पे कॉल करके आपकी क्वेरीज पूछ सकते हो। वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, उसके ऊपर डेफिनेटली मैं आपके कमेंट चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।